हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे दोस्तो आइस वीडियो में हम बात करने वालेंगे किस तरह से गूगल आपके उपर बेट करके जब भी आप ऑनलाइन रहते हैं तो गूगल आपको मोनीटर करता हैं वो किस प्रकार मोनीटर करता हैं कैस कैसे करता हैं वो सभी चीजे पूरी डेटिल्स हम इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों यह जितने भी यूट्यूब जीमेल गूगल मैपस जितने भी चीजें यह सभी गूगल कही प्रोडक्ट है तो दोस्तों आप अगर आपने ड्राइब पे आप कुछ डोकुमेंस रख एक निस वेबिटा डाइबे जिस व्यूस्तों कर रहा है जिस त्रह के मेशेशें आपने दोस्ते लाइद hunters जो भी किया है चिंब गूगल Children's इस प्रकार से उसे privacy रख सकते हैं और आप तक जितने भी आपके history बन चुके है उसे आपको कैसे डिलीट करना है तो यह सब चीजे मैं आपको बताऊंगा तो इन सब चीजों के लिए सबसे पहले हमें जाना होगा गूगल पे गूगल पर आने का बाद यह जो right side के जो top button है यहाँ पर आपको जाना होगा अपने Gmail अकाउंट पर यहाँ पर आने का आपको जाना होगा मैने जिए और Google एकांट पर आने का बाद आपको यह data and personalization मैने जिए data and personalization पे जाना होगा तो यहाँ पर जाने काथ आप दोस्तों देख सकते हैं, activity control, तो यह सारे चीजे google control कर रहा है, google monitor कर रहा है, यह देख सकते हैं, web and activity, आपने जितने भी web site visit कर रहा है, जो app आपने इस्टोल किया हुआ है, और google history, for suppose आप जिसे कि आप कही जा रहे हैं, किसी location पता नहीं है, तो आ Google आपको बता देती है, तो यह सारे चीजे history जो है, कहा पर चले जाते हैं, Google के पास चले जाते हैं, जब आप Google को कुछ पूछते हैं, तो Google आपको बताता है, जिसे आप boys recording ए थो आप पूछते हैं, कि जिसे कि ATM nearby me, तो आपको Google बताते हैं, कि आप की सामनी यह यह ATM है, तो इ यहाँ पर आने का बाद यह सारे चीजों को आपको अनमार्क करना हो, जैसे कि इसे में हाइट कर दिया, पोस, तो यह तो यह देखिए, यह आप पोस हो चुका है, तो यह आपी चीजे आपकी history नहीं बनेंगी, location history आप इसे पोस कर दीजे, दोस्तों, location history को आप यहाँ पर स जैसे कि मैंने यह close कर दिया, location, location ओप हो गया, आपकी YouTube history को भी आपको hide करना है, तो दोस्तों, इस तरह से आप अपने सारे history, जो जो data आप Google के पास जा रहे हैं, उसे आप record होने से आप रोक सकते हैं, उसके बाद, अभी तक आपने जो जो चीजे करी हुई है, जो जो website चीजों को आपको delete करना है, तो उन सब चीजों को आप delete के से करेंगे, तो manage activity पर जाहिए यहाँ पर, या फिर आप directly my activity.google.com पर भी जा सकते हैं, आप देख सकते हैं, यह website अभी आ जाएंगे, आप इसके थरू भी आप उस website पर जा सकते हैं, और सीधा आप जैसे कि यह all time पर click किजेगा, all time पर click करने के बाद यह सारी चीज़े select हो चुकी है, google, shopping, search, maps, यह सारी चीज़ों को आप यहाँ से next करके आप delete कर सकते हैं, तो यह सारी चीज़े delete हो चुकी है, मेरे web fresh हो चुका है, तो दोस्तो इस प्रकार से आप अपने google account में, जो जो history आपकी अभी हो करके बेटी हुए google के पासे उसे आप delete कर सकते हैं, तो दोस्तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना है, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगी, informative लगा हुआ हो, तो please मेरे वीडियो को like कर दीज़ेगा, और मेरे चैनल को subscribe कर दीज़ेगा, thank you दोस्तो